देखिए चार नंबर, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। एक समकोण में खाली स्थान अंश होता है, कितना डिग्री का होता है? 90 डिग्री का होता है ना जी, 90 अंश होता है। यदि बिंदु x एंगल बी ए सी का अभ्यंतर है और एंगल बी ए एक्स बराबर बयालीस डिग्री और एंगल बी ए सी बराबर सत्तर डिग्री, तो एंगल एक्स ए सी की माप निकालिए। मैं यहाँ पे एंगल एक बी ए सी बना लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर यह आपका एंगल हो जाएगा एंगल बी ए और यहाँ पर मैं सी दे देता हूँ, ठीक है, बी ए सी। और एक्स एक अभ्यंतर बिंदु है, यानी अंदर की ओर इसके स्थित ऐसा बिंदु है, ठीक है। और एंगल बी ए एक्स बयालीस दिया है, बी ए एक्स यानी कि यह वाला कोण जो है आपका बयालीस डिग्री का दिया है, एंगल बी ए एक्स ये बयालीस है और बी ए सी यानी कि यह टोटल जो है आपका सत्तर है। तो हमें एक्स ए सी निकालना है, तो एंगल एक्स ए सी निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, एंगल बी ए सी में से घटा लेना होगा एंगल बी ए एक्स को, यानी कि सत्तर में से घटा लेंगे बयालीस को, तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, घटा दो अट्ठाईस डिग्री आ जाएगा यहाँ से, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर।